Hello friends ये red line है वो EMA 20 days की line है ये blue line है वो EMA 50 days की line है Nifty is making all time highs यहाँ पर moving average का bearish crossover देख सकते हैं EMA 20 ने EMA 50 को उपर से निजे की तरफ cross किया यानि की एक bearish crossover pattern बनी है ये होने के बाद prices नीजे जा सकती है जो moving average देखकर trading करता है वो यहाँ पर बेचेगा, short selling करेगा Stock price ने यहाँ पर EMA 20 का support लिया March 2020 से जो भी new investors आये हैं उन्होंने देड़ साल सिर्फ तेजी देखी पैसा भी बनाया मंदी का experience उनको नहीं था अब पैसे तुपने की शुरुआत हुई है यहाँ से यहाँ तक जिसने भी लिया वो आज loss में है अगर किसी और stock के लिए आपको ऐसा ही वीडियो देखना है तो आप YouTube search में लिखें CA प्रशांशा और share का नाम जैसे आपको Reliance का वीडियो सर्च करना है तो CA प्रशांशा Reliance और सर्च करें आपको ऐसी ही वीडियो मिल जाएगी मुझे लगता है कल प्राइस नीचे जाएगी Thank you